छोटी बहू, मैं शकुंतला के यहाँ जा रही हूँ। मेरे वहाँ से आने तक सारे घर का काम हो जाना चाहिए। और हाँ, बड़ी बहू को बोल देना कि मेरे कमरे की साफ सफाई कर देगी और मेरे वॉशरूम में जितने भी कपड़े पड़े हैं वो सारे कपड़े धो देगी, ठीक है? और सूखने के लिए छत पर डाल देगी, ठीक है? ठीक है माँ जी, मैं कह दूंगी। आज तू खाने में क्या बनाएगी? पता नहीं माँ जी। तो किसे पता होगा? तूने मुझसे पूछा क्या कि खाने में क्या बनाना है? हाँ, दिमाग कहाँ रहता है तेरा? माफ कर दीजिएगा माँ जी, आप बता दीजिए ना कि क्या बनाना है खाने में, मैं वही बना दूंगी। टिंडे की सब्जी, रोटी और दाल चावल। थोड़ा ढंग से खाना बनाया कर, खाने लायक, समझी? ठीक है माँ जी। मैं अभी एक घंटे के बाद आती हूँ, तब तक खाना बन जाना चाहिए। ठीक है माँ जी। चंद्रिका? हाँ दीदी बोलिए। अरे चंद्रिका, माँ जी क्या कह रही थी तुमसे? मुझे आवाज लगा रही थी, कहीं गुस्सा तो नहीं हो गई? अरे नहीं, मैंने बोल दिया था कि दीदी वॉशरूम में है। माँ जी ने कहा है आप उनके कमरे की सारी साफ सफाई कर दीजिएगा और उनके वॉशरूम में जितने भी कपड़े रखे हैं उनको धो के और छत में फैला दीजिएगा। क्या सारे कपड़े धोने हैं? बाप रे, अभी तो एक हफ्ते पहले ही धोए थे मैंने माँ जी के सारे कपड़े और उनका रूम भी अभी मैंने कल ही साफ किया है। मैं सोच रही थी मेरी माँ की बहुत दिनों से तबीयत खराब है और आज कुछ काम भी नहीं है तो थोड़ा मम्मी से ही मिलाऊं, दो चार घंटे के लिए ही अगर चली जाती तो, लेकिन माँ जी तो पहले ही फरमान सुना गई हैं। तो आप चले जाइए ना, मैं साफ कर दूंगी माँ जी का कमरा और उनके कपड़े भी धो दूंगी। अरे नहीं छोटी, मैं नहीं जा सकती, अगर मैं माँ जी से पूछे बिना गई तो पता नहीं कितना डांटेगी माँ जी, इसलिए मैं नहीं जा सकती। नहीं नहीं, मैं और किसी दिन चली जाऊंगी। ठीक है दीदी, आपका जैसा मन। ठीक है दीदी, मैं जा रही हूँ खाना बनाने। मम्मी जी ने बोला है कि मेरे आने तक सारा खाना बन जाना चाहिए। मैं जल्दी जल्दी जाकर खाना बना दूँ, नहीं तो मुझे भी चिल्लाएंगी। ठीक है चंद्रिका, क्या बताऊँ, माँ से मिलने का बहुत मन कर रहा है। माँ जी से कहूँ क्या जाने के लिए? कहूँगी तो पता नहीं माँ जी जाने भी देंगी या फिर नहीं देंगी। देखती हूँ, आज इनसे बात करके देखती हूँ एक बार। जाकर माँ जी के कमरे की सफाई कर दूँ और कपड़े धो दूँ माँ जी के कमरे के, नहीं तो आके डांटेंगी मुझे ही। बहू एक गिलास पानी लेके आ। जी माँ जी, अभी लाई। लीजिए माँ जी पानी। बहू खाना बन गया है? वो मम्मी जी दाल चावल सब्जी बन गई है, बस रोटी बनानी है। मैंने कहा था ना कि मेरे आने तक सारा खाना बन जाना चाहिए, फिर अभी तक खाना क्यों नहीं बना? मम्मी जी वो ना वो ना मुन्ना रो रहा था, बस उसी को चुप करा रही थी तो थोड़े लेट हो गया खाना बनाने में। हाँ तुझे तो बस बहाने चाहिए, मुन्ना रो रहा था। जा चुपचाप से जल्दी से खाना बना और खाना लगा टेबल पे। जी माँ जी। अरे तुम दोनों आ गए दुकान से, जाओ हाथ मुंह धुल लो, फिर खाना खाते हैं अपन साथ में बैठ के।
ठीक है माँ।
बताओ मेरे दोनों बेटे दुकान से भी आ गए, अब इस बहू का खाना भी नहीं बना।
क्या हुआ काजल, तुम इतनी उदास क्यों हो? माँ ने आज फिर कुछ कहा, इसकी वजह से उदास हो? देखो तुम माँ की बातों को ना दिल से मत लगाया करो, माँ की तो आदत ही है बोले की तो तुम एक कान से सुना करो और एक कान से निकाल दिया करो।
नहीं जी, माँ की बात से उदास नहीं हूँ, मेरी तो आदत हो गई है माँ जी की बातें सुनने की, तो अब इतना मुझे बुरा नहीं लगता है। मैं तो परेशान इसलिए हूँ क्योंकि मेरी माँ की इतने दिनों से तबीयत खराब है और मैं वहाँ देखने भी नहीं जा रही हूँ।
बहुत मन कर रहा है माँ से मिलने का, क्या करूँ कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। आप तो जानते हैं मैं माँ जी से पूछूंगी तो माँ जी तो जाने ही नहीं देगी मुझे अपने मायके।
अच्छा ठीक है भाई, मैं माँ से बात कर लूंगा, तुम्हें जाना है तो मैं तुम्हें लेके चलूंगा। अरे आप पूछ भी लेंगे तो माँ थोड़ी ना जाने देगी।
इसी बात का तो डर है, पूछूं भी और ना भी जाने दे, दो चार बातें उल्टा और सुना देंगी। प्लीज आप मुझे ऐसे ही कुछ काम के बहाने लेके चलिए ना, मैं एक दो घंटे में ही माँ से मिल के आ जाऊंगी।
अच्छा ठीक है भाई, मैं तुम्हें कल लेके चलूंगा। अच्छा तुम एक काम करना, तुम दोपहर में लेट ही लेना, मैं आऊंगा ना जब खाना खाने तो बोल दूंगा मुझे कुछ सामान लेना है, फिर मैं तुम्हें अपने साथ लेके चलूंगा, ठीक है?
Thank you जी, आप मुझे कितना समझते हैं।
अब चलो खाना तो खा लो और मुझे भी दो खाना।
ठीक है जी चलिए। क्या बात है दीदी, आज तो आप बड़ी खुश लग रही हैं। भैया जी ने कोई गिफ्ट दिया है क्या? अरे नहीं पगली। अरे चंद्रिका तुझे पता है आज मैं अपने मायके जा रही हूँ। क्या सच्ची दीदी, आपको माँ जी ने जाने की परमिशन दे दी? अरे नहीं पागल, माँ जी कभी मुझे जाने देंगी मायके? वो तो मायके का नाम सुनते ही आग बबूला हो जाएंगी। मैंने तुम्हारे भैया से कहा था कि मुझे मेरे मायके जाना है, मेरी मम्मी की तबीयत खराब है तो आप मुझे मिला के लेके आ जाओ, दो तीन घंटे के लिए ही लेके जाना, पर प्लीज ले चलो। तो तुम्हारे भैया ने कहा ठीक है, वो भी आएंगे ना तो मुझे ले चलेंगे और मैं अपनी मम्मी से मिलके आ भी जाऊंगी और माँ जी को पता भी नहीं चलेगा। अरे वाह यार, ये तो बहुत बढ़िया बात है। ठीक है दीदी, आप जल्दी से रेडी हो जाओ, चले जाना। अच्छा सुनो, ये बात तुम किसी से मत कहना, ठीक है? अरे बेफिक्र रहो दीदी, मैं ये बात किसी से भी नहीं कहूंगी, मेरी शामत थोड़ी ना आई है कि ये बात मैं सबसे शेयर करूं। चलिए मैं आप सबके लिए खाना लगा देती हूँ, आप लोग खाना खा लीजिए, खाना खाकर जाइएगा। ठीक है। हेलो, हाँ प्रिया बेटा, क्या कर रही है, कैसी है तू? मम्मी मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, तुम सुनाओ क्या कर रही हो? अरे कुछ नहीं, मैं तो बैठी हूँ, तू बता क्या हाल चाल? और हाँ, आज कैसे याद कर लिया माँ को? नहीं तो मैं जब फोन लगाती हूँ जब ही तू उठाती है। अरे माँ तुम जानती तो हो, मुझे टाइम ही नहीं मिलता तुमको फोन करने का। वैसे माँ एक बात बताओ, आपकी बहुएं कहाँ हैं? मेरी बहुएं घर पर ही हैं। क्यों, तो क्यों पूछ रही है? अच्छा तो जरा बताना तो आपकी बहू क्या कर रही है? अरे छोटी बहू तो अपने कमरे में है और बड़ी बहू सामान लेने के लिए गई है कार्तिक के साथ। घर का सामान कुछ खत्म था वो भी लेके आएगी और दुकान का सामान भी खत्म था तो वो भी लेना था, बस इसलिए बहू को भेज दिया। वैसे तो मैं ही जाती हूँ, वैसे आज मेरे घुटनों में दर्द हो रहा था बहुत तेज, तो मैं सोची कि आज मैं ना जाऊं, इसी को भेज देती हूँ। पर तू क्यों पूछ रही है ये सब? अरे माँ तुम्हारी बड़ी बहू ना कहीं बाजार नहीं गई है सामान लेने के लिए, वो अपने मायके गई है। अरे प्रिया ये क्या कह रही है, तूने भांग वांग पे रखी है क्या? अरे अभी अभी तो गई है, एक डेढ़ घंटे पहले। मायके कहाँ गई है, सामान लेने ही गई है। अरे मम्मी मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, आपकी बहू ना मायके चली गई है, आपसे झूठ बोलकर, वो भी आपके बेटे को साथ लेकर। आपको अगर भरोसा नहीं होता ना तो उसके मायके में फोन लगाकर पूछ लीजिए, नहीं तो जब घर आएगी ना जब पूछ लेगा। अरे मेरी बात हुई थी बड़े भैया से, मैंने उनसे पूछा कि कहाँ जा रहे हो भैया, कहाँ पर हो? मम्मी का फ़ोन नहीं लग रहा है तो उन्होंने गलती से मुझसे बोल दिया कि तेरे भाभी के मायके जा रहा हूँ, फिर बाद में ना बातें बनाने लगे मुझसे। अरे मैं बाज़ार आया हूँ सामान लेने के लिए, ना जाने कितने सारे बहाने। मैं तो वहीं पर समझ गई थी कि ये लोग मायके जा रहे हैं और आपसे झूठ बोलकर भी जा रहे हैं। अगर ये तेरी बात सच है ना तो आने दे आज उन्हें, बताती हूँ मैं इनको। हिम्मत कैसे हो गई मेरे से पूछे बिना जाने की? ठीक है माँ, मैं रखती हूँ, बाद में फ़ोन लगाऊँगी। छोटी बहू, राजू,
अरे हाँ माँ, बोलो ना क्या हो गया?
तुझे पता है कि तेरा भैया कहाँ गया है? कुछ बताया उसने?
अरे माँ, आप बिना कितने भुलक्कड़ हो गए हो। आपने ही तो बाज़ार भेजा है उन्हें सामान लेने के लिए और मुझसे पूछ रहे हो कि कहाँ गया है।
और छोटी बहू, तू बता, सच सच बताना। अगर मुझे पता चला ना कि तू झूठ बोल रही है तो सोच लेना क्या करूँगी मैं, बता। बड़े बेटे, बड़ी बहू कहाँ गए हैं दोनों? माँ जी, दोनों लोग तो बाज़ार गए हैं ना सामान लेने, आपने ही तो भेजा है। मतलब तुझे कुछ नहीं पता? क्या नहीं पता माँ जी? आने दो आज उन दोनों को, बताती हूँ मैं। आ गए दोनों?
हाँ माँ, आ गए।
अच्छा सामान कहाँ है? सामान लेने गए थे ना तुम दोनों?
हाँ माँ, वो सामान तो मैंने दुकान में ही रखवा दिया है।
अच्छा और घर का सामान? घर का सामान कहाँ है? बहू तो घर का ही सामान लेने गई थी।
वो मम्मी जहाँ हम किराने का सामान लेते हैं ना, वो वाली दुकान आज बंद थी। हमने फ़ोन किया तो उसने बोला कि अभी सामान नहीं हो पाएगा, कल आइएगा, तो इसलिए हम नहीं ले पाए।
अच्छा वाह बेटा, कितनी अच्छे से झूठ बोल लेता है तू। अपनी लुगाई के संगत में तू भी झूठ बोलने लगा है।
क्या कहना चाह रही हो माँ, मुझे समझ नहीं आ रहा है।
सच सच बताओ तुम दोनों कहाँ गए थे? झूठ बोलने की कोशिश मत करना। सब पता है मुझे कहाँ गए थे तुम दोनों, फिर भी मुझे तुम्हारे मुँह से सुनना है। कहाँ गए थे बता दो जल्दी।
वो ना मम्मी, काजल को अपने मायके जाना था। उसकी माँ की बहुत दिनों से तबीयत खराब थी, इसलिए उसकी माँ हमें देखना चाहती थी। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं उसे लेके जाता हूँ, और उधर वो अपनी माँ से भी मिल लेगी, और मुझे तो सामान लेने जाना ही था, तो मैं सामान भी ले लूँगा।
बड़ी बहू, तेरी हिम्मत कैसे हो गई बिना पूछे मुझसे मायके जाने की? मेरे बेटे को अपने जाल में फंसाती है, हैं? कल मुँह ही कहीं की चल।
माँ, काजल को कुछ मत बोलो, उसकी गलती नहीं है, मैंने ही कहा था उसे ले जाने के लिए।
चुप कर तू, मुझसे बिना पूछे इस घर में एक पत्ता भी नहीं हिलता है। तो तुम लोग कैसे चले गए मुझसे बिना पूछे? अब तुम लोगों ने गलती की है ना तो सजा तो मिलनी ही चाहिए। चौबीस घंटे ना बड़ी बहू को खाना मिलेगा और ना ही पानी मिलेगा। उसे एक कमरे में जाकर बंद कर दो।
माँ, आपका दिमाग तो सही है ना? क्या कुछ भी बोल रही हैं? कुछ गुनाह कर दिया क्या काजल ने, जो आप बोल रही हो चौबीस घंटे खाना पानी नहीं मिलेगा? मैंने कहा ना कि मैं लेके गया था, तो फिर आप उसे सजा क्यों दे रही हैं? जो किया है मैंने किया है, तो अब मैं क्या अपनी बीवी को कहीं लेके भी नहीं जा सकता क्या? माँ, मैं देखता सब कुछ हूँ और कुछ बोलता भी नहीं हूँ, क्योंकि आप इस घर की बड़ी हैं, आप सब संभाल लेगी, लेकिन आप तो कुछ ज्यादा ही जुल्म कर रही हैं अपनी दोनों बहुओं पर। उनके मन का तो कुछ करने ही नहीं देती आप, जो कुछ भी होता है आपके मन का ही होता है बस। आप ये भूल क्यों जाती है, आप वो भी इंसान है, उनका भी कुछ करने का मन होता है, लेकिन आपको तो बस अपनी हुकूमत चलानी है। शुक्र मानिए आपकी दोनों बहुएं इतनी अच्छी है, अगर दूसरों की बहुएं होती ना तो ये सब कभी बर्दाश्त नहीं करती। आपने तो दोनों बहुओं का जीना हराम कर दिया है।
मुझे पता था आपकी बेटे ही ने आपको शिकायत करी है ना? बस यही सब सिखाइएगा अपनी बेटी को। वो मैंने उसको गलती से बता दिया था। तुरंत फोन आया होगा आपके पास, मुझे तो पहले से ही पता था। वो तो आपको पहले ही बता चुकी होगी। देखो माँ, मैं साफ साफ आपको बोल देता हूँ, अगर आप ऐसा ही करती रहेंगी ना तो हम लोग आपको छोड़ के चले जाएंगे, फिर आप रहिएगा इस घर में अकेले। आपसे ये सब मैं कहना नहीं चाहता था, पर आपने ही मुझे मजबूर कर दिया ये सब कहने के लिए। चलो तुम अंदर जाओ। चंद्रिका तुम भी अंदर जाओ। मैंने आपसे बदतमीजी से बात करी, प्लीज माफ कर दीजिए, ये सब मुझे अच्छा नहीं लगता है। आपको भी अपने बहुओं के बारे में सोचना चाहिए, उनको भी खुली आज़ादी देनी चाहिए।
बेटा सही कह रहा है तू, मैंने बहुओं पर कुछ ज्यादा ही कंट्रोल करके रखा है। उन्हें तो कोई सांस भी नहीं लेने देती हूँ, हर वक्त उन्हें काम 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 करवाती रहती हूँ। कभी ना बाहर जाने देती हूँ, ना कभी किसी से बात करने देती हूँ। माफ कर देना बेटा, मैं अपने आप को सुधारने की कोशिश करूंगी। सो हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? अगर आपको आज की हमारी कहानी अच्छी लगी होगी तो लाइक कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं एक दूसरे और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए राम राम।